जय मां भवानी। सिंह राशि के जातकों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम बात करेंगे आज के सिंह राशि के दैनिक राशिफल की, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। 1 जुलाई 2022 शुक्रवार का दिन है और आषाढ़ मास शुक्ल पक्ष आज द्वितीय तिथि और नक्षत्र आज पुष्य। अभिजीत मुहूर्त आज दोपहर ग्यारह बजकर सैंतीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगा। आज का सूर्योदय सुबह पाँच बजकर तेईस मिनट पर और चंद्रमा की स्थिति रहेगी कर्क राशि पर। आज का जो अशुभ समय होगा वह तकरीबन होगा शाम चार बजकर पैंतालीस मिनट से लेकर शाम छः बजकर बत्तीस मिनट तक रहेगा। इस अशुभ समय में कोई भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत न करें तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के सिंह राशि के दैनिक राशिफल की और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। सिंह राशि के जातकों आज पांच बड़े गुड न्यूज मिलेंगे और धन लाभ और राजयोग के निर्माण हो रहे हैं, जिससे आपको विशेष लाभ होगा, धन संपत्ति में लाभ होगा। सिंह राशि के जातकों आज माता लक्ष्मी जी की पूजा पाठ और आराधना करके दिन की शुरुआत करें तो पूरा दिन शुभ रहेगा। चूंकि आज 1 जुलाई शुक्रवार का दिन है, शुक्रवार के दिन माता लक्ष्मी को लौंग इलायची जरूर अर्पित करें और अगले दिन इस लौंग इलायची को खा लें तो वैवाहिक जीवन में जो तनाव रहता है वो खत्म हो जाता है, वैवाहिक जीवन काफ़ी अच्छा हो जाता है। माता लक्ष्मी कृपा से आज आपको आमदनी तो बढ़ेगी, धन के स्रोत बढ़ेंगे, व्यापार में वृद्धि होगी, करियर में सुधार होगा, कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा। माँ लक्ष्मी कृपा से आज सिंह राशि को भागदौड़ जो बनाएंगे, जो भागदौड़ करेंगे उसमें आपको लाभ की स्थिति लगातार बनी रहेगी। प्रयास जो करेंगे उसमें सफलता कदम चूमेगी। साथ ही आज कुछ महत्वपूर्ण निर्णय डिसीजन ले सकते हैं। आज आप फैसले के लिए जाने जाएंगे और ये फैसला आपके लिए काफ़ी हितकारी भी रह सकते हैं, लेकिन सोच समझ कर करें और किसी के बहकावे में आकर कोई भी गलत निर्णय डिसीजन ना लें। जो भी काम करें सोच समझ कर करें, फैसला खुद के लें, किसी के बहकावे में आकर कोई भी गलत फैसला आज के दिन ना लें। तो सिंह राशि को आज के दिन काफ़ी विशेष रहने वाला है।
नए सिरे से किसी नए।
काम की शुरुआत कर सकते हैं, नए व्यापार के शुरुआत कर सकते हैं, नौकरी में प्रमोशन होगा, कार्यों में वृद्धि होगी, महत्वपूर्ण चीज़ें लाभ के योग बनेंगे। साथ ही बड़े अधिकारियों को सपोर्ट प्राप्त होगा, उच्च अधिकारी आपके कामों की प्रशंसा करेंगे। कामकाज के लिहाज से देखा जाए तो आज के दिन काफ़ी विशेष रहने वाला है। आज आमदनी के स्रोत भी बढ़ेंगे, आमदनी के स्रोत में वृद्धि होने से भी तो लाभ होगा, साथ ही साथ धन व्यापार की स्थिति में भी मजबूती देखने को मिलेगी। कार्य में आ रही परेशानियां भी खत्म हो जाएंगी और कुछ अच्छे कार्यों में वृद्धि होगी। जो कार्य अभी तक अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा कर सकते हैं। लगातार प्रयास करेंगे तो सफलताएं कदम चूमेगी और आज आमदनी के स्रोत भी बढ़ेंगे। आपकी आमदनी तो बढ़ेगी, लेकिन आज आपको पैसे की ज़रूरत पड़ने पर किसी से मांगने भी पड़ सकते हैं। साथ ही साथ आज आपको भागदौड़ करनी पड़ सकती है, यात्राएं करनी पड़ सकती है। यात्रा आपकी विदेश की भी हो सकती है, बिजनेस व्यापार कारोबार के सिलसिले से भी जा सकते हैं। आज आपको बैंक से भी कोई महत्वपूर्ण लोन मिल सकता है, धन की स्थिति मजबूत रहेगी और इस लोन के मंजूर होने से आपकी व्यापारिक स्थल पर मजबूती देखने को मिलेगी, व्यापार में वृद्धि होगी। आज कई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा। जो कार्य अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करने का प्रयास करेंगे, सफलता कदम चूमेगी।
आज आपके घर परिवार में खुशियां प्राप्त होंगी। घर परिवार में भी कुछ मांगलिक कार्यक्रम होंगे, कथा वार्ता हो सकती है, शुभ कार्य हो सकते हैं। मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा, माता पिता का आशीर्वाद प्राप्त होगा। आज आपको बड़े भाई बहनों का सपोर्ट प्राप्त होगा। बड़े भाई बहनों के साथ मिल बैठकर कुछ महत्वपूर्ण चर्चाएं कर सकते हैं। हालांकि कुछ गुप्त शत्रुओं से आपको सावधानी जरूर रखनी होगी। किसी अजनबी पर भरोसा ना करें और किसी पर भी आज किसी की बातों पर आकर कोई भी गलत निर्णय और डिसीजन ना लें। आज के दिन आज अपने कार्यों पर आपको फोकस बनाए रखने की ज़रूरत है और आज आपका वैवाहिक जीवन अच्छा रहेगा। वैवाहिक जीवन में जो तनाव थे खत्म होंगे धीरे धीरे। पत्नी से धन लाभ की प्राप्ति हो रही है या फिर आपके पत्नी यानी जीवन साथी अगर कोई बिजनेस व्यापार कर रहे हैं तो तरक्की होगी और आपका सहयोग प्राप्त होगा। संतान कहना मानेंगे, संतान की ओर से भी कोई खुशखबरी मिलेगी। संतान की तरक्की से भी आपका मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा। साथ ही आज आपको अपने घर परिवार के सुख साधनों में वृद्धि करते हुए नजर आएंगे। समाज में मान सम्मान की वृद्धि होगी, समाज में आपकी लोकप्रियता बढ़ेगी। समाज में आपका कुछ महत्वपूर्ण कार्य करने का मौका मिलेगा, अच्छे कार्यों में वृद्धि होगी। कुछ ऐसे कार्य पूरे होंगे जो काफ़ी समय से अधूरे पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करने का मौका मिलेगा। कार्यों में वृद्धि होगी। लगातार प्रयास करेंगे जो इस काम में उसमें सफलता प्राप्त होगी और लाभ की स्थिति लगातार बनी रहेगी। और आज आपके प्रेम जीवन में खुशियां बरसेंगी, लव लाइफ अच्छी रहेगी। लव पार्टनर कुछ गिफ्ट और उपहार देंगे, उनके साथ काफ़ी अच्छा वक्त बिताने का मौका मिलेगा। माता लक्ष्मी जी की कृपा से आज आपको दिन दुगुनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्त होगी। माँ लक्ष्मी की कृपा से आपको अनेकों प्रकार के धन लाभ होंगे। स्टूडेंट के लिए अच्छा रहेगा, विद्यार्थियों के लिए विशेष रहेगा। और आज स्टूडेंट के लिए बड़े संस्था में दाखिला लेने का मौका मिलेगा। बड़े संस्था में दाखिला ले सकते हैं, उच्च शिक्षा की प्राप्ति कर सकते हैं। साथ ही साथ आज भागदौड़ बनी रहेगी, विदेश की यात्राएं करेंगे, विदेशी कंपनी से लाभ होगा, स्वास्थ्य का बेहतर लाभ ले पाएंगे, स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा। समाज में मान सम्मान और लोकप्रियता हासिल होगी। तो आज के दिन काफ़ी अच्छा रहने वाला है। आज आपके लिए लाभ के योग बने रहेंगे। आज आपका शुभ रंग रहेगा यहाँ पर पीला और भाग सात निवार आपका तकरीबन यानी कि सेवेंटी नाइन परसेंट। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय शनिदेव।